Stand up comedian Agrima Joshi का एक वीडियो वायरल हो गया और ये वीडियो 2019 का है, जिसमें उन्होंने Chhatrapati shivaji के ऊपर कमेंट्स वगैरह करे अपने स्टैंड अप कॉमेडी में परफॉर्म करते हुए। अग्रिमा जोशी की ये वीडियो हाइप में तब आई जब कुछ लोगों ने उन्हें गंदी गंदी गालियाँ और धमकी देना स्टार्ट कर दिया। shubham mishra जो कि एक यूट्यूबर है, उन्होंने एक वीडियो बनाकर अपना गुस्सा जाहिर किया और अग्रिमा जोशी को इस चीज़ के लिए गंदी गंदी गालियाँ भी दी। बता दें कि अग्रिमा इस वीडियो को डिलीट कर चुकी है और माफ़ी भी मांग चुकी है, लेकिन तब तक शायद बहुत देर हो चुकी थी, क्योंकि ये चीज़ सोशल मीडिया में आग की तरफ फैल चुकी थी और सोशल मीडिया में अग्रिमा का ये वाला वीडियो उपलब्ध भी है। महाराष्ट्र के गृह मंत्री अनंत देशमुख ने पुलिस को अग्रिमा के खिलाफ कार्रवाई करने का निर्देश दिया है और ये चीज़ उन्होंने ट्वीट करके बताई है। गृह मंत्री से पहले शिवसेना के विधायक प्रताप सरनाईक ने भी अग्रिमा के खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई करने की मांग की थी। बता दें कि महाराष्ट्र के नवनिर्माण सेना ने कैफ़े की डिटेल्स निकाल ली थी, जहां पर अग्रिमा ने स्टैंड अप कॉमेडी की थी और वहां पे वो बात करने गए थे और वहां पे उन्होंने तोड़-फोड़ भी करी थी। ये बात बहुत ज़्यादा बड़ी हो गई और अग्रिमा को रेप तक की धमकियां आने लगी। इस चीज़ पे महिला आयोग अग्रिमा के साथ खड़ी हो गई और shubham mishra के खिलाफ जल्द से जल्द एक्शन लेने की बात की गई। और बता दें कि shubham mishra को गुजरात पुलिस ने पकड़ लिया है और उनके खिलाफ कुछ ना कुछ एक्शन ज़रूर लिया जाएगा। आपको बता दें कि ये stand up comedy video अप्रैल 2019 में आया था, जिसमें वो मुंबई में बनने वाले Chhatrapati shivaji महाराज के स्टैचू को लेकर मजाक उड़ाती हैं। अपने स्टैंड अप कॉमेडी वीडियो में वो ये कहती हैं कि कोरा Website में उन्होंने पढ़ा था कि इस स्टैचू की आंखों में लेज़र लाइट लगी होगी और अरब सागर के रास्ते पाकिस्तान से आने वाले आतंकवादियों को ये एक बारी में ख़त्म कर देगा। और वो ये भी कहती हैं ये मोदी जी का मास्टर स्ट्रोक होगा और इस स्टैचू में सोलर पैनल लगे होंगे जो पूरे महाराष्ट्र को बिजली प्रोवाइड करेगा। इस चीज़ पर मराठियों की भावनाओं को बहुत ठेस पहुंची और उनके खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई की अपील की गई। ये बात बिल्कुल सही है कि अग्रिमा जोशी ने मराठियों की भावनाओं को ठेस ज़रूर पहुंचाई है और उन्होंने ये वीडियो गलत बनाई थी। उनका ये इस पे कमेंट करना बहुत ही ज़्यादा गलत था, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि उनको रेप थ्रेट्स आने लगे, उनको गंदी गंदी गालियाँ दी जाए। shubham mishra के खिलाफ जिन्होंने उनके खिलाफ ये गालियों वाली वीडियो बनाई थी, उनके खिलाफ भी सख्त से सख्त कार्रवाई होनी चाहिए और अग्रिमा जोशी के खिलाफ भी कुछ ना कुछ एक्शन ज़रूर लेना चाहिए। उन्होंने मराठियों की भावनाओं को ठेस पहुंचाई है। और ऐसे वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल Janta Show को। Thank you so much.